दोरन नव विश्य हिंदी जेम सिक्षन संकुल की तरफ से आपका स्वागत है विद्यार्थी मित्रों तो विद्यार्थी मित्रों आगे के लेक्चर में हमने द्वितिय सत्रा के जो नीती के दोहे हैं मैंने वो आपको सिक्ष समझाए थे तो हम आज उसका पहले रिविजन करेंगे और उसके बाद में आगे के जो दोहे बाकी है वो मैं आपको समझा दूँगी तो पहले दोहे में क्या कहा था कि जो रुक्ष होता है वो अपने फल नहीं खाते, सरोवर अपना पानी नहीं पीता ऐसे जो गन्याणी पुरूस होते है परुप करने के लिए तो वो क्या करते है? अपनी धन संपती का संगरह करते है और दूसरे के लिए का भला करने के लिए उपयोग में लेते हैं दूसरा जो दोहा है उसमें क्या कहा है रहीम जी ने कहा है कि मनुश्य के पास जो संपती होती है बहुत होती है तो कि जब संपती हो तब सब लोग अपने मित्रों रहते हैं जो समपति नहीं रहती तो कोई अपना मीत्र रहता नहीं है वो समझ में आ जाता है कि विपति में कौण अपना है या कौण पराया है तीसरे दोहे में रहीम जी ने बताया है कि छोटे और बड़े तो छोटे लोगों की कभी उपेक्सा करनी नहीं चाहिए और एक सुई और तलवार का उधा एक्जामपल दिया है तो सुई का काम तलवार नहीं कर सकती और तलवार का काम सुई नहीं कर सकती ऐसे छोटों का काम बड़े नहीं कर सकते बड़ों का काम जहां छोटे नहीं कर सकते तो और उसके बाद में जो दोहा है उसमें रहीम जी ने बताया है कि रहीम जी कहता है कि गरीब जब लोग होते ना उसकी तरब सब लोग दया की नजर से देखते हैं पर गरीब पर किसी को दया नहीं आती है और सब लोग गरिब जो लोग होते हैं वो किसके समान होते हैं भगवान के समान होते हैं तो रहिमन जी कहते हैं कि गरिब लोग होते हैं उसकी तरफ कोई दया की द्रश्टी से दिख देखता नहीं है गरीब पर क्या करनी चाहिए दया रखनी चाहिए और वो किसके समान होते हैं भगवान के समान और उसके बाद में जो पांचमा दोहा है उसमें खीरा को मुख काटी के मलियत नोन लगाए रहीमन करुए म पर मुखन की चहिए यही सजा लेके खीरा याने के काकडी काकडी नो तमें देख जो गणी वर आपड़े काकडी होई ने एनो अंदर नो भाग कड़ो है छे गणी वर खट काकडी कडवी होई छे आपड़े काकडी उपा मिठु लगावी ने खाता होई छे तोसु केछे क काकडी ना कापेला भागु पर मिठु लगाव जो ये परन्तु कडवा एवीज रिते कडवा जे मोढ़ावाड़ा होई छे ने एम ने आ समझ आपवी जो ये कि जो कडवा मोढ़ावाड़े हम्मेंसा क्यों बोले कडवू बोले ये बधाने दूख लागे एव बोले क्या पण मीठी वानी बोले नहीं हम्मेश मीठू बोलू जो ये कडवू क्यारे पण बोलू जो ये नहीं कडवू बोलवा थी सामेवडा व्यक्ति ने दूख थतु हाई छे हवे आगड बीजू छे छट्थो दोहामा एम समझावतु के जो रहीम उत्तम प्रकृती का करी सकत कुसंग चंदन वीश व्यापत नहीं लपटे रहत बुजंग एले के छे कि जे उत्तम सभावडा लोकों ने खराब सवबत मा जायन तोपण कसी असर थती नथी एले के छे कि लाख प्रहत न करवा छता करे पन तोपण एम नमा खराब संसकारावता नथी तो केछे के जो तमे ए शाप जो होई छे एने चंदन ना जाड़ू पर लपटी राखे तोपण पोतानू वीश चतू नथी ए जहरी लोज रहे छे बिगरी बात बने नहीं लाख करो किन कोई सात्मो दोह चलावन बाकी अतो तो सात्मा दोहा मासू केछे के रहीमन बिगर दूद को मथे न माखन होई इले केचे के जो कोई वात एक उखत बगडी जाय तम्हें लाख प्रात ना करो चता पणे वात सुधरती न थी एवी जरीते बगडे गयला दूद होई छे बरबर एमाथे तम्हें सु बनाओ छो दाही ने माखन एवबदू दूद फाटी जाय तापड़े सु करिये छे मा माखन के पनीर नोबधू बनावता होई छे एवी जरीते फाटेला दूद मा थी के जमावेला दही मा थी गम्हे जेटलू एने वलोवमा आवे तोपण केचे सु केचे के माखन निकरतू न थी आजे एक उखत वात बगडी गई हो तम्हें गम्हें जेटला लाख प्रात न तेम करो पणी दूद फाटी गला माथी सु थाये दूद फाटी जाये तो तम्हें पनीर केऊ बने इसको पण गम्हें तेलू वलोवमा आवे प्रात न करो तोपण सु केचे के माथी माखन निकरतू न थी रहीमान वीपदा हुँ भली जो थोरे दिन होई हीत अनहीत या ज जगत में जानी पराति सबन और को ये ृृमान जी 9 अत मां दो हा माँसु केचayan उł представ टिवर ह 7 कई चrement मंटर केच हू कें मtes कीतले समय माट्रे कोड़ा समय महांटे हू थोड़ा समय माटे सही हाई। वा पढ़िवाख थे ठोड़ा समय нужी माच teuNTे 9 कामा हीतस हिते हिते छूज एले के कौण आपड़ा माटे सारा छे ने कौण खराब छे जो आपती के दूख एलामबा समय माटे होतु नथी एह हम्मेसा के वो है छे थोड़ा समय माटे होय छे तो आपती के दूख आवे तो एतला माँ खबर पड़ी जाके कौण आपड़ा साथ हापे छे ए बद्धु आपने ए समय मां खरब ए समय मां आपने खबल पड़ी जती होई छे एदले के छे कि ए समय जेवो छे कि जेमां आपने सारूच सूचे खोटू सूचे कया सगा सबंदी आपड़ा सारा छे कया सबंदी खोटा छे बद्धी वस्तु आपने एमां खबल पड़ी जती होई छे एदले के छे कि आपती थोड़ा समय मां आपने घणी बदी समझाण आपी जती होई छे तो रहीमन वे नर आगणनों छेल्व नमोदो होँचे के रहीमन वे नर मर चुके जे कहुँ मांगन चाहिं करता है पुछेए केछेए के निक्सत एले के निकाल ना बरवन अन्य एक चेछेए लोके ना भी तो केछेए के घणी वक्षते होवा छता पन जे मांगे ने एना कतापन वधरे मरी गेला समान पहला छे लेके कि होज तो कोदिवस कोई वस्तु ने मागवानी अपेक्षा राखवा नहीं गणाने तम्हें देख जो होँआ छता पर मागवानी बहुँ टेव हो है अने गणाने नथी हो तो ने तो पन कोदिवस मागता नथी एलो कोई ने बतावे नहीं कि अमारी पास है नथी तो रहिमन जी ना आज जे दोहा छे ए दोहा मा आपने गणु बदु समझावे छे आ नीती के जे दोहे छे ए तमार सातमा धुरन मा पन पहला आवी गएला छे सा तो के छे कि रहिमन जी आज दोहा द्वर आपने गणु बदु सिख्वाडे छे रहिमन जी आना द्वारा आपने दुनियानी परख करता सी खाड़े छे आज दोहा छे विद्याती मित्र इफक्त चोपड़ी मा आपया छे रे समझवा पुर्टु नहीं परन्तु आमा थी आपड़ा जीवन मा पन उतारवा जियो छे तो तमारे दोहा पती ग्या पती सबदार्थ औने टिप पनी तमारे सबदार्थ खरे लखवा नाचे हिन्दीनी नौट बुकँ मा तो वित्यार थी मित्रो तमारी हिंदी नी फर्स सेम नी नोट होए जो भराएगी हो तो बीजी नोट बना नोट के चोपड़ और ना भराएगी हो तो एक बेपेज छोड़ी द्वितिये सत्रानू हेडिंग मारी अने पछी लखवानू चालू कर जो दितिक के दोहेना सब दा लख जो स्वाध्या हूं तमने अत्यार समझावी दवचू स्वाध्या पन लखिदे चो बरवा अपड़े फक्त नोट बूक माँज काम करवानू छे पाठ ध्या पुसले आपड़े स्वापड़ पूथी माँज काम करवानू नथी एतली तमारे फक्त नोट भूक नुक काम इजिली फटाफट घरे ठाई जाके, उपड़ी ना स्वाध्या है, ए स्वाप पूथी ना स्वाध्या है जेटला मोटा नथी होता, बरवाद, तो हवे सू के छे के स्वाध्या नी अंदर, तो के पहलो प्रश्ण छे, रहीमन के अनुसार संपती का क्या महत्वा है, तो प्रश्णा है कि छोटो का तिरसकार क्यों नहीं करना चाहिए, क्योंकि छोटो का तिरसकार क्यों नहीं करना चाहिए, क्योंकि वहट वे क्या कर सकते हैं, जो छोटे कर सकते हैं, वो बड़े कर सकते नहीं है, तीसरा है, सुई का काम कौन नहीं कर सकता, सुई का काम तलवार नहीं कर सकता और पांचमा जो प्रश्णा है कि उत्तम प्रकृती का क्या लक्षन है उत्तम प्रकृती वाले व्यक्ति का यहां लक्षन है कि वह बुराई के बीच में रहकर भी अपनी क्या नहीं छोड़ता अच्छाई नहीं छोड़ता यहां उत्तम प्रकृती का लक्षन है पांचमा प्रशना है सीसे क्यों नहीं चाहिए सीसे के बारे में हमारे इस दोहे में कुछ भी बताया गया नहीं है तो वो प्रशना आपको नहीं लिखना है आपको सिर्फ पांच प्रशना लिखना है पहले चार और छठा मांगने के बारे में रहीम क्या कहते है मांगने के बारे में रहीम मृत्यू के समान बताते है जो मांगता है वो मरे हुए व्यक्ति के समान है यानि के मृत्यू के समान है हमें कभी किसी से कुछ मांगना नहीं चाहिए हमें अपने मेहनत करके अपने आप जो भी पाना है वो महनत करके हमें पाना चाहिए तो मांगने के बारे में मैं रहिमन रुत्यू के समान बताया है तो आपको विध्यर्थी मित्रों क्या करना है घर पे निती के दोहे जो है उसके प्रश्ण नमबर एक लिखना है और सारे दो हे जो है वो मैंने आपको गुजाती ट्रांसलेट करके जो समझा है ना वो घर पे ओनलाइन वीडियो से आप जब भी सुनना चाहते हो दो बार तीन बार चार बार तो आप सुन सकते हो तो घर पे आपको क्या करना है वो समझना है तयार करना है और प्रशन नमबर एक लिखना है और क्या लिखना करोंगे उसके बाद में प्रश्ण नमबर दो है प्रश्ण निम्न लिखी प्रश्ण के उत्तर सविस्तार से लिखिए रुख्ष और सरोवर के उदारण से रहीम क्या समझाते वो मैंने आपको बताया दूसरा प्रश्णा है रहीम कड़वे खवाली मनुष्य की प्रकुरूती को कैसे समझाते है और लाख प्रत्न करने पर बिगडी हुई बात नहीं बनती ऐसा रहीम की सुधारण से समझाते है तो त्रोणे त्रोण जे प्रश्णा छे तमें दोहा नूँ भासंतर बरबर समझा हो तो तमें लखी शको अलिए तमने ओनलाइन विल्यों मा जारी वी इच्छा था चा तमें में साबडि अने समझी शको चो अने लखी शको चो प्रश्ण नमबर एक अने प्रश्ण नमबर बे बन्ने तमें तमरे तमरी नोट बुक मा हींदी मां मां लखवानू छे तो विज्यरथी मित्रो अने तैयार पान कर तो तमरू आजनू होमवर्क सब्दार्थ अने स्वाध्या अने दोहे तैयार कर जो दोहे परिक्सामा पुछाय चे भावार्थ लखो के दोहे समझाओ बरबर तो घर पे अपना क्या करोगे खयाल लखना अपना होमवर्क कम्प्लेट करना थेंक यू